नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे ARC FINANCE के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इस शेयर में आपको आने वाले टाइम में क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और हमने आपको पहले कहा था कि आप लोग जो है इस शेयर से निकल जाए, क्योंकि इस शेयर में जो है काफ़ी ज़्यादा जो है आपको एक डेड मोमेंटम देखने को मिलेगा और कोई भी जो है रैली इस शेयर में बनेगी नहीं और आप लोगों का कैपिटल इस शेयर में वेस्ट हो जाएगा और आप काफ़ी अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ जो है मार्केट में जो है मिस कर देंगे इस शेयर में निवेश करके। तो चलिए अब गाइस हम आपको डिस्कस करके देंगे फंडामेंटली क्या इंडिकेशन मिल रहा है। गाइस अब हम आपको एक्सप्लेन करेंगे आपको ARC FINANCE में क्या करना है और इसके जो है फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करें और इस स्टॉक में आने वाले टाइम में आपको क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप देखते हैं वैल्यूएशन कितनी भागी और पी इनकी कितनी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, तकरीबन 490 के आसपास पी है। पी अगर इतनी ज़्यादा तो आपको पता है वो स्टॉक जो है ओवर वैल्यू ओवर वैल्यूड कैटेगरी में है तो और स्टॉक इसी प्राइस में जो है काफ़ी ओवर वैल्यूड है और काफ़ी ज़्यादा जो है ओवर वैल्यूएशन जो है स्टॉक की है। यहाँ पे बात की जाए कंपनी की जो नेट इनकम है और रेवेन्यू की, तो यहाँ पे जो है नेट इनकम तो जो है गाइस ठीक ठाक बढ़ेगा इसकी, लेकिन कंपनी का जो पी है गाइस अभी भी कह रहे हैं हम काफ़ी ज़्यादा जो है ओवर वैल्यूड है और वो एक रेड फ्लैग है और कंपनी का स्टॉक जो है उसकी वजह से ओवरबॉट जोन में आया है। और कंपनी का यहाँ पे आप देखते हैं ग्रॉस प्रॉफिट जो है नेगेटिव में गाइस, काफ़ी स्ट्रांगली जो है यहाँ पे एक नेगेटिव है कंपनी का ग्रॉस प्रॉफिट और ये जो एक रेड फ्लैग है और यहाँ पे पता लग रहा है हमको एक वीक सेंटीमेंट जो है स्टॉक में है और इसकी वजह से साफ पता लग रहा है कंपनी के फंडामेंटल जो है वीक है। और बात की जाए कंपनी के जो डेप्ट कवरेज के बारे में बात करें तो कंपनी के जो डेप्ट है वो बढ़ते गया है, फ्री कैश फ्लो गाइस गिरा है, फ्री कैश फ्लो माइनस में चले गए, कैश एंड इक्विपमेंट्स भी जो है एक ही जगह स्टेगनेंट रहे हैं। तो गाइस फंडामेंटली आप देख सकते हैं कंपनी का स्टॉक जो है काफ़ी वीक लग रहा है और एक वीक सेंटीमेंट जो है यहाँ पे हमें लग रहा है आने वाले टाइम में भी बनेगा। और क्योंकि शेयर में जिस हिसाब से जो फंडामेंटल्स इंडिकेट करें और लॉसेस इंडिकेट करें तो यहाँ पे एक वीक सेंटीमेंट बना रहेगा। तो गाइस अब चलिए आपको इसका चार्ट सेटअप हम एक्सप्लेन करते हैं। तो गाइज़ यहाँ पे आप इसका जो है चार्ट सेटअप हम आपको एक्सप्लेन करके देते हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं काफ़ी नेगेटिव एक चार्ट सेटअप बना है। यहाँ पे आप देखते हैं ट्रेंड शुरू हुआ और यहाँ पे ग्रेव स्टोन डोजी जो है बनी और उसके बाद जो है कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली देख सकते हैं कि सेलिंग प्रेशर जो था बना। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, ये शेयर आपको बिल्कुल भी जो है डिसअपॉइंट सॉरी ये शेयर जो आपको डिसअपॉइंट करेगा गाइज और आप लोग बिल्कुल भी इस शेयर में पोजीशन बनाने की मत सोचिए। कंपनी का स्टॉक काफ़ी ज़्यादा बेकार है। कंपनी के आर एस I indicator एक बेरिश ट्रेंड शो करे, बीटा जो है नेगेटिव में है और एक नेगेटिव ट्रेंड जो है स्टॉक में बना हो। तो मैं आपको यही राय दूंगा और मेरी आपको यही सलाह रहेगी, आप लोग जो है इस शेयर से निकल के किसी दूसरे स्टॉक में निवेश कीजिए। ये शेयर आपको बिल्कुल भी जो है रिटर्न बना के नहीं देगा। यहाँ पे जो है एक वीक सेंटीमेंट और एक नेगेटिव सेंटीमेंट बना रहेगा और यहाँ पे एक नेगेटिव ट्रेंड जो है बना रहेगा। तो गाइज इस शेयर को सेल कीजिए और किसी दूसरे स्टॉक में निवेश कीजिए। ये शेयर जो है बाइंग के लिए नहीं बना और यहाँ पे एक वीक सेंटीमेंट बना रहेगा। तो गाइज ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।